हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू वोचर प्लेनेट, आज हम एक्सप्लेन करेंगे 1973 में रिलीज हुई मलीजिया मूवी को, जिसे डारेक्ट किया था सालबाटोर सेमपरी ने और बात करें इसके MDV रेटिंग के बारे में जो है 6.4 आउट अफ 10 स्टार, इस मूवी में हम देखें और ये फिनरल इगनाजियो की बाइफ का होता है, इगनाजियो के तीन बेटे भी होते हैं, जिसमें सबसे छोटे बेटे का नाम एंजियो होता है, दूसरा बेटा नीनो और तीसरा बेटा नूसियो, इगनाजियो की बाइफ के गुजर जाने के बाद ये चारों अकेले रह गयते फिर एगनाजियो एंजेला नाम की नौकरानी को रखता है जो काफी खुबसूरत होती है एंजेला काफी हार्ड वर्किंग होती है और वो चारों का बहुत खयाल रखती है एगनाजियो के दोनों बेटे नूसियो और नीनो एंजेला की तरफ अट्रेक्टेड होने लग जिसे नीनो छुपाकर रखता था फिर एक दिन फुटबॉल खेलते समय नीनो काच के टुकले पर गिर जाता है जिससे उसके थाई पर चोट लग जाती है इसके बाद वो घर आता है और एंजेला उसके थाई पर बेंडेज लगाती है और वो इस टाइम पूरा नेकेड होत है फिर हम देखते हैं रात को एंजेला एंजीयो को चेक करने आती है तब नीनो उसे देखता है कि उसने एक ट्रांसपेरेंट ड्रिस पहन रखी है इसके बाद वो एंजेला को किसी भी कीमत पन नेकेड देखना चाहता था अगले दिन नीनो को स्कूल ना जाना पड़े जि उसने एक छोटी सी स्कट पहन रखी होती है जिससे उसकी बैक दिख रही होती है जिसे इगनाजियो देख लेता है और वो उसे घूरने लगता है और वो भी एंजेला की तरफ अट्रेक्टेड हो जाता है दूसरी तरफ नीनो भी ये नजारा देखकर मजे ले रहा होता है इसके बाद हम देखते हैं इगनाजियो एंजेला के साथ साधी करना चाता है और वो ये भी जानता है कि एंजेला सिंगल है फिर इगनाजियो का बड़ा बेटा नूसियो भी एंजेला को इंप्रेस करने में लग जाता है जिसकी बज़े से उसे चोट भी लग जाती है फिर एक दिन एंजेला देख लेती है कि नीनो ही उसके लिए गुलाब रख रहा है फिर उसी दिन नीनो को कुछिन से कुछ आवाजे सुनाई देती है जब वो बहां जाकर देखता है तब उसे पता चलता है कि नूसियो एंजेला के साथ इंटिमेट होने की कोशिश कर रहा था और एंजेला मना कर रही थी इसके बाद नीनो नूसियों से भिड़ जाता है और वो दोनों लड़ने लगते हैं एंजेला उन दोनों को रोकने की कोशिश करती है लेकिन वो दोनों नहीं रोकते तब एंजेला बहां से चली जाती है क्योंकि नूसियो जानता था कि नीनो भी ए किम्हाद करने वाला था फिर नीनों देखता है कि इंग्नाजियों एंजला के रूम में जा रहा है जिसे देखकर उसकी जलने लगती है फिर वह उसे रोपने के लिए ग्लास से बिंडों के शीशे को तोड़ देता है जिससे एक अलार्म बचती है और इगनाजियों को लगता है कि कोई चोर घुसाया है अगले दिन पुलिस आती है फिर उन्हें पता चलता है कि घरब से कुछ भी चोरी नहीं हुआ है इसलिए इगनाजियों को लगने लगता है कि ये उसकी बाइफ के भूत ने किया है इसके बाद हम देखते हैं इगनाजियों नीनों को कुछ कपड़े लेकर कोरेलों के यहां डिलेवर करने के लिए कहता है ताकि वो एंजेला से शादी की बात कर सके जिससे नीनो को ना चाहते हुए भी जाना पड़ता है जब वो कुरेलो के यहां कपड़े लेकर पहुँचता है तब कुरेलो को लग रहा था कि इगनाजियो कपड़े लेकर आएगा क्योंकि वो उसे seduce करना चाहती थी लेकिन वो Nino को देखकर थोड़ा surprise हो जाती है और वो Nino को wine drink करने के लिए कहती है और वो उसे ही seduce करने की कोशिश करती है वो उसे कहती है कि वो कपले पहन कर आ रही है और वो उसका wait करे लेकिन नीनो पोर्सेलो को बहाँ पर बैठा कर बहाँ से भाग जाता है फिर घर आकर वो इगनाजियो और एंजेला के बीच हुई सारी बातों को सुन लेता है इगनाजियो एंजेला को शादी के लिए प्रपोस करता है क्योंकि उसे एक बाइफ और अपने बच्चों के लिए मा की जरूरत थी लेकिन एंजेला को ये सब ठीक नहीं लग रहा था क्योंकि वो वस एक नौकरानी थी लेकिन थोड़ा सोचने के बाद वो शादी के लिए हाँ बोल देती है लेकिन ये सब सुनकर नीनो को बहुत बुरा लगता है क्योंकि वो किसी भी कीमत पर अजेला को पाना चाता था अगले दिन इगनाजियो अपनी पूरी फैमली को लेकर अपनी मा से मिलने जाता है और वो उसे कहता है कि वो अपनी नौकरानी एंजेला से शादी करने वाला है ये सुनकर उसकी माँ उसे मना करती है कि तुमें उस नौकरानी से शादी नहीं करनी चाहिए अगर तुम एक नौकरानी से शादी करोगे तो हमारे खांदान की क्या इज़त रह जाएगी इगनाजियो अपनी मा को समझाने लगता है कि वो एंजियो से प्यार करता है फिर उसी रात को हम देखते हैं नीनो अपने छोटे भाई एंजियो को जगा कर कहता है कि उसने अपनी माम का भूत देखा है और वो नीन में उसका नाम ले रहा था वो उसे जोर जोर से रोने को बोलता है और नीनो की बात मानकर एंजियो रोने लगता है और कहता है कि उसने अपनी माम को देखा है और उसे अपनी माम चाहिए जिसकी आवाद सुनकर एंजेला वहाँ पर आ जाती है लेकिन फिर भी वो रोना बंद नहीं करता फिर अगली सुबह हम देखते हैं कि सभी अपने घर वापस आ जाते हैं फिर उसी टाइम टीवी देखते हुए नीनो एंजेला की लैक्स को टच करने लगता है लेकिन एंजेला उसे इग्नोर कर देती है अगली सुबह जब एंजेला कपले प्रेस कर रही होती है तब नीनो वहाँ पर आता है और उसकी ब्रा उठा कर उसे पूचता है कि ये क्या है तब एंजेला उस पर चिला कर कहती है कि उसे सीधा बनने की जरूरत नहीं है वो जानती है नीनो कितना चोदू है और उसने उसके कमरे में एडल्ट मैगजीन भी देखी हुई है फिर रात में नीनो फिर से एंजेला को जगाने की कोशिश करता है लेकिन इस बार वो नहीं उठता तब नीनो खुद ही चिलाने लगता है कि उसने अभी अपनी मा के भूत को देखा है फिर हम देखते हैं अगली सुबर नीनो एंजेला से बेहुदी बाते करता है जिससे एंजेला काफी ज़्यादा इरिटेड हो जाती है फिर शाम को नीनो एंजेला को सीड़ी पर चड़ कर एक बुक निकालने को कहता है जब एंजेला उपर चड़ी हुई होती है तब नीनो अपनी हवस भरी निगाहों से उसकी सेक्सी लेक्स देखता है लेकिन एंजेला को उसके इरादों के बारे में पता चल जाता है फिर वो उस पर चिलाती है जिसके बाद नीनो बहां से चला जाता है अब उस रात को भी नीनो चिलाता है कि उसने अपनी मा के भूत को देखा है फिर अगले दिन एगनाजियों एक फादर को लेकर आता है क्योंकि उसे सच में ऐसा लगने लगाता कि उसकी वाइफ का भूत घ घरसे बहगाना चाहता था क्योंकि वह इसके चलते एंजेलासे शादी नहीं कर पा रहा था जब बात फादर नीनो से कुछ सवाल करते हैं, जिस पर नीनो कहता है उसे अपनी माह की आत्मा दिकाई देती है, और एंजियो भी यही कहता है, एगनाजियो कहता है यह दोनों बच्चे हैं और हो सकता है इन दोनों ने कोई सपना देखा हूँ फादर उसे कहते हैं जब तक उसकी बाइफ का भूत यहां से नहीं जाता तब तक तुम एंजेला से शादी नहीं कर सकते फिर रात को नीनो एंजेला के कमरे में जाता है और वो उसे घूरने लगता है एंजेला अचानक से उठती है और नीनो से पूछती है तुम यहां पर क्या कर रहे हो लेकिन नीनो उसकी बाद का कोई जवाब नहीं देता और लगतार उसे घूरते रहता है नीनो को इस तरह देखकर एंजेला काफी डर जाती है और वो रोने भी लगती है इसके बाद हम देखते हैं इतना सब कुछ होने के बाद भी एंजेला इगनाजियो को इस सब के बारे में कुछ भी नहीं बताती फिर सुबा को एंजेला नीनो के रूम में कच्रा लेने के लिए जाती है तब वो कागच के टुकले फेकने लगता है जिनने इखटा करते करते एंजेला की हालत पतली हो जाती है वो नीनो से कहती है वो उसे परिशान करना बंद कर दे और अगर वो उसे नेकिड देखना चाता है तो वो नेकिड हो जाएगी ये सुनकर नीनो रुख जाता है और एंजेला को इगनोर कर देता है फिर हम देखते है नीनो अपने दोस्ट पोर्सेलो को लेकर अपने घर आता है और वो एंजिला से कहता है कि वो उसे नेकड देखना चाता है फिर एंजिला अपने रूम में नेकड होने लगती है और नीनो अपने दोस्ट के साथ बिंडो पर से उसे देखने लगता है लेकिन तब वो एंजेला से शादी कर सकता है, फिर हम देखते हैं एक रात को एंजेला अपने रूम में सोने के लिए आती है, तब नीनो बहीं पर होता है, फिर वो नीनो को जाने के लिए कहती है, लेकिन वो कहता है अगर उसने शोर मचाया तो वो अपने फादर को बता देगा, कि एंजेला उसके सामने नेकेड हुई थी, फिर उसी टाइम इगनाजियो उसके डोर पर आ जाता है, जिसका फायदा उठाकर नीनो एंजेला को टच करने लगता है, फिर मजबूरी में एंजेला उसे कुछ भी नहीं बोलती, और नीनो जाने से पहले उसे कहता है कि उसे उसक पड़ मार देती है, इसके बाद इंगनाजियो अपने किये के लिए शर्मिंदा होता है, और उसे सौरी कहता है, नीनो को लग रहाता ऐसा करने से उनके बीच में जगड़ा हो जाएगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होता, और उसका ये प्लान भी काम नहीं आता, इसके बा लगता था, नीनो उसी बात का फायदा उठाता है, और एंजेला को डराने लगता है, एंजेला डरने लगती है, और काफी ज़्यादा परिशान हो जाती है, फिर नीनो उसे ब्लेकमेल करता है, और उसे सारे कपले उतारने को कहता है, बरना वो उसे डराना नहीं फिर एंजेला उसकी बात माल लेती है और सारे कपले उतार के नेकेड हो जाती है तब ही वो नीनो को भी पकड़ लेती है और उसके साथ इंटीमेट भी हो जाती है इसके बाद हमें कुछ दिन आगे का सीन दिखाया जाता है जिसमें इगनाजियों एंजेला के साथ साधी कर र सब्सक्राइब कर लीजे मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में